नमस्ते गाइस, मेरा नाम है अभिमन्यु। स्वागत है आप सभी का speakurbanenglish में। दोस्तों, लाइफ में हमें बहुत बार इन तरीकों के सेंटेंसेस का यूज़ करना पड़ता है। जैसा कि अगर मैं कहूँ, ऐसा क्या हो गया कि तुम मुझसे नाराज़ हो गए, ऐसा क्या हो गया कि वो मुझसे बात नहीं कर रही, तो ऐसा क्या हो गया कि, ऐसा क्या हो गया कि, इन प्रकार के सेंटेंसेस का यूज़ हम अपनी आम बोलचाल में बहुत ज़्यादा करते हैं। तो आज के वीडियो में दोस्तों यही सीखने वाले हैं, इस प्रकार के सेंटेंसेस को इंग्लिश में किस रूल के अकॉर्डिंग फॉर्म किया जाता है और फिर आप उन्हें अपनी डेली कन्वर्सेशन में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आइए गाइस शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इन तरीकों के सेंटेंसेस में दोस्तों देखिए, सबसे पहली चीज़ जो आपको ध्यान रखनी होती है वो ये है कि ऐसा क्या हो गया कि, ऐसा क्या हो गया कि, इसको आप इंग्लिश में कहते हैं what happened that, what happened that. इसका रूल देखिए बहुत ही सिंपल है, what happened that, उसके बाद आपका सेंटेंस और लास्ट में क्वेश्चन मार्क दोस्तों, क्योंकि सवाल पूछा जाता है। सेंटेंस आपका किसी भी टेंस में हो सकता है, एग्जाम्पल से बेहतर समझेंगे। ऐसा क्या हो गया जो तुम्हें वहां जाना पड़ा। दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ऐसा क्या हो गया कि या ऐसा क्या हो गया जो, दोनों का मतलब सेम ही होता है। कभी हम की बोल देते हैं, कभी जो, ठीक है, दोनों के लिए सेम यूज होगा what happened that. तो ऐसा क्या हो गया जो तुम्हें वहां जाना पड़ा, what happened that you had to go there, what happened that you had to go there, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। ऐसा क्या हो गया कि वो बिना बताए चला गया, ऐसा क्या हो गया कि वो बिना बताए चला गया। What happened that he went without telling, what happened that he went without telling. ऐसा क्या हो गया कि तुमने मना कर दिया, ऐसा क्या हो गया जो तुमने मना कर दिया, कि जो सेम ही है। What happened that you denied, what happened that you denied, ठीक है। ऐसा क्या हो गया कि तुम मुझसे बात नहीं कर रहे, ऐसा क्या हो गया कि तुम मुझसे बात नहीं कर रहे। What happened that you are not talking to me, what happened that you are not talking to me. ऐसा क्या हो गया कि तुमने हाँ कह दिया, ऐसा क्या हो गया कि तुमने हाँ कह दिया। What happened that you said yes, what happened that you said yes. तो ये था गाइस हमारा आज का वीडियो, जिसमें हमने सीखा कि ऐसा क्या हो गया कि या ऐसा क्या हो गया जो, इन प्रकार के सेंटेंसेस को इंग्लिश में किस रूल के अकॉर्डिंग आप फॉर्म कर सकते हैं और फिर आप उन्हें अपनी आम बोलचाल की भाषा में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपने इस वीडियो से भी कुछ ना कुछ ज़रूर सीखा ही होगा। तो मिलते हैं गाइस अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।